Hello friends, welcome to Aliscience. आज हम स्टडी करने वाले हैं DNA Replication, डीएनए प्रतिकृति क्या होती है। इसको डीएनए मल्टीप्लिकेशन भी कहते हैं। तो डीएनए मल्टीप्लिकेशन का मतलब क्या हो जाएगा कि इस प्रक्रिया के द्वारा डीएनए की बहुत सारी कॉपियां तैयार की जाती है। जैसे हमारे पास ये ओरिजिनल डीएनए है और इसकी बहुत सारी कॉपियां बना ली जाती है। यह प्रक्रिया कहलाती है DNA Replication. यानी एक डीएनए से दो डीएनए बना लिया जाएगा, दो है तो उनसे चार डीएनए बन जाएगा। तो लगातार उनकी संख्या बढ़ाई जाती है DNA Replication विधि से। ये कब होता है? जब आपने पढ़ा होगा कोशिका चक्कर, सेल साइकिल जिसको हम कहते हैं, कोशिका चक्कर या सेल साइकिल। तो कोशिका चक्कर में आपने पढ़ा होगा जीवन अवस्था होती है, फिर होती है एस अवस्था, फिर आती है जी टू अवस्था, उसके बाद में आती है एम अवस्था, फिर वापस जीवन अवस्था। तो ये जो एस अवस्था होती है, इस एस अवस्था में डीएनए प्रतिकृति की प्रक्रिया होती है। DNA Replication जो होता है वो कहाँ होता है? एस फेज में होता है। चलिए इसकी क्रियाविधि देख लेते हैं। तो जो DNA Replication होता है वो तीन चरणों में संपन्न होता है। पहला है प्रारंभन। प्रारंभ का मतलब होता है शुरुआत होना, ठीक है, यानी इसमें स्टार्ट कैसे होगा DNA Replication. उसके बाद में होता है दीर्घीकरण, यानी इसमें डीएनए का निर्माण कैसे होगा और उसका समाप्त कैसे होगा, DNA Replication होना, नया डीएनए बनना समाप्त कब होगा, यानी एंड कब होता है ये। तो इन सभी के बारे में हम जानने वाले हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रारंभन क्या है। तो देखें प्रारंभन में आपको कुछ याद चीजें याद रखनी है। पहला है प्रतिकृतियन का स्थल। अब देखो ये क्या होता है, जैसे ये हमारे पास डीएनए है, ठीक है। अब डीएनए के अंदर कोई विशिष्ट स्थल रहेगा जहां से रेप्लिकेशन की शुरुआत होती है, जहां से डीएनए बनना शुरू होगा, रेप्लिकेशन की शुरुआत होगी, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन कह देते हैं, या शॉर्ट में हम कहते हैं इसको ओ आर आई साइट या ओ आर आई स्थल। तो ये जो स्थल है हमारे पास, ये ओ आर आई स्थल है, ओ आर आई साइट है। जब ओ आर आई साइट की पहचान हो जाती है कि यहाँ से DNA Replication शुरू करना है, तो वहां से फिर एक एंजाइम है वो आके चिपक जाता है, ठीक है, और इस एंजाइम का नाम होता है हेलिकेज एंजाइम। हेलिकेज एंजाइम, ये हेलिकेज एंजाइम एच से आप याद रख सकते हो। ये क्या करता है, हाइड्रोजन बंध जो होते हैं उनको तोड़ने का काम करता है। हाइड्रोजन बंध कहाँ होते हैं, हमने स्टडी किया था कि एडेनिन और थाइमिन है, उनके बीच में दो हाइड्रोजन बंध है, ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बंध है। तो जो नाइट्रोजन क्षार के बीच में जो हाइड्रोजन बंध पाए जा रहे हैं उनको तोड़ने का काम करेगा कौन, हेलिकेज एंजाइम। उसके बाद में इनमें एसएसबी प्रोटीन काम आती है, टोपोआइसोमेरेज एंजाइम काम आता है, प्राइमर काम आता है और एक प्राइमेज काम आता है। अब ये सब चीजें क्या है आगे देखते हैं।
ओके, तो सबसे पहले हम स्टडी करते हैं हेलिकेज एंजाइम क्या करता है। हेलिकेज एंजाइम क्या करेगा, जो डीएनए है उसमें जो नाइट्रोजन क्षार जैसे कलर यहाँ पर जो कलरफुल दिखाई दे रहे हैं उनको, ये सब नाइट्रोजन क्षार है, यानी एडिनिन है, गुआनिन है, थाइमिन है, साइटो साइटोसिन है, नाइट्रोजनस बेस है, ठीक है। उनके हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ेगा और दोनों रज्जुकों को, दोनों लड़ी जो होती है, दोनों स्ट्रेन है, उसको सेपरेट कर देता है। इसको हम कहते हैं डीएनए की अनवाइंडिंग करना, डीएनए अनवाइंडिंग या डीएनए रज्जु को खोलना। तो डीएनए रज्जु को खोलने का काम कौन कर रहा है, हाइड्रोजन हेलिकेज एंजाइम कर रहा है, हाइड्रोजन बंध को तोड़कर। इससे क्या होगा, जो ये हमारे पास डीएनए इस तरह था, ठीक है, ये डीएनए इस तरह था हमारे पास, तो ये डीएनए है ये खुलकर इस तरह का हो जाएगा, यानी आप उसको ऐसे दिखा सकते हो, ये डीएनए है वो इस प्रकार का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इनमें एडिनिन है, गुआनिन है, थाइमिन है, साइटोसिन है। यहाँ पर था थाइमिन, साइटोसिन, एडिनिन और गुआनिन, तो ये इस तरह अलग अलग हो जाता है डीएनए, ठीक है। उसके बाद में इनमें काम आती है एसएसबी प्रोटीन भी। तो देखें जब डीएनए अलग अलग हो जाता है तो हम ये इतना आधा पार्ट है, केवल यही ओनली आधा पार्ट बचा हमारे पास, इसको ही हम स्टडी करेंगे। तो ये आधा पार्ट मैंने यहाँ पर दिखाया है। तो जब दोनों रज्जुक, दोनों लड़ियां हैं, दोनों स्ट्रैंड है, ये सेपरेट हो गए, एक दूसरे से अलग अलग हो गए। अब ये वापस आपस में जुड़ सकते हैं या ये जो लड़ियां हैं वो इस तरह टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है इस तरह की। तो उससे बचने के लिए क्या होती है, इस पर प्रोटीन आके चिपक जाती है, जैसे यहाँ दिखाया है ये प्रोटीन, ये दोनों अलग अलग रज्जुकों पर, इस पर भी ये चिपक जाती है, यहाँ पर जगह जगह पर दोनों रज्जुकों पर चिपक जाती है। इनका नाम होता है सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन, जिसको हम शॉर्ट में बोल देते हैं S S B protein. S S B protein, single strand binding protein. Single का मतलब एक, स्ट्रैंड का मतलब होता है रज्जुक लड़ी, और बाइंडिंग यानी जुड़ने वाली, एक लड़ी से जुड़ने वाली। तो अब ये इनको जुड़कर क्या करती है, इनको वापस जुड़ने से बचाती है, इनको स्थिरता प्रदान करती है, इनको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है, ठीक है। ये जो क्या करती है, जो सेपरेटेड डीएनए स्ट्रैंड है उनको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगी, जो पृथक हुए डीएनए की जो लड़ियां हैं, रज्जुक है, उनको स्थिरता प्रदान करेगी, उनको वापस नहीं जुड़ने देगी और इनमें इस तरह की कोइलिंग यानी कुंडलन नहीं होने देगी, ठीक है। अब उसके बाद में जो एंजाइम काम आता है उसके बारे में जान लेते हैं। उसके बाद में जो एंजाइम काम आता है वो है हमारे पास टोपोआइसोमरेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम काम आएगा? टोपोआइसोमरेज एंजाइम काम आता है। यहाँ पर हेलिकेज एंजाइम लगा हुआ है, लगातार हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ता जा रहा है, इस दिशा में आगे बढ़ेगा। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर काम आएगा टोपोआइसोमरेज एंजाइम। अब ये क्या काम करता है उसके बारे में जान लेते हैं। टोपोआइसोमरेज एंजाइम है, ये डीएनए में उत्पन्न होने वाले अति तनाव उसको कम करता है, जो सुपर कोइलिंग होती है उसको ये रिड्यूस करता है। अब ये क्या होता है वो देखें, ये हमारे पास डीएनए था इस तरह, ठीक है, यहाँ पर हमने कहा है हेलिकेज एंजाइम है, ये लगा हुआ है, लगातार इस डीएनए को खोलने का काम कर रहा है। दोनों रज्जुकों पर हमने कहा है एसएसबी प्रोटीन जुड़ गई है जो स्थिरता प्रदान करती है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है, इनको वापस से नहीं जुड़ने देगी। जब ये डीएनए खुलता है तो इस साइड के अंदर तनाव उत्पन्न हो जाता है, ठीक है, एक तनाव उत्पन्न हो जाता है और इस तनाव को कम करने का काम कौन करता है, टोपो आइसोमेरेज एंजाइम करता है। ठीक है, इसको हम डीएनए गायरेज भी कहते हैं, डीएनए गायरेज भी कहा जाता है या टोपो आइसोमेरेज एंजाइम भी कहा जाता है। ठीक है, आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि हमारे पास दो रस्सियां हैं और उनमें कुंडलन है। अब हम रस्सी को खोलना स्टार्ट करते हैं तो रस्सी का जो पीछे का भाग रहेगा उसमें बहुत ज़्यादा तनाव आने लगता है, तो ये तनाव को कम करने का काम करता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं आरएनए प्राइमर। अब आरएनए प्राइमर क्या होता है, जब डीएनए के दोनों रज्जुक इस तरह अलग हो जाते हैं, यहाँ पर हमने कहा कि दोनों रज्जुक अलग हो गए, हेलिकेज एंजाइम आकर उन पे चिपक चुका है, ये लगातार डीएनए को इन बंद को तोड़कर उनको खोलने का काम कर रहा है। यहाँ पर एसएसबी प्रोटीन आ गई और उनको स्थिरता प्रोवाइड कर रही है। इधर टोपोआइसोमरेज एंजाइम आ गया है और जो इनके अति तनाव को जो है सुपर कोइलिंग है उसको कम कर रहा है। अब यहाँ पर छोटा सा एक प्राइमर जोड़ा जाता है, देखें ये क्या है, इसका नाम है प्राइमर और उसका पूरा नाम होता है आरएनए प्राइमर, क्योंकि इसकी जो संरचना है वो आरएनए से ज़्यादा समानता रखती है। प्राइमर का मतलब होता है, देखो हम कल, कलर करते हैं घर में तो प्राइमर करते हैं, चाहे पेंट कर रहे हैं तो भी प्राइमर करते हैं। आपने जब स्कूल की शुरुआत की थी तो प्राइमरी से की थी, तो प्राइमर का मतलब होता है शुरुआत करने वाला, शुरुआत करना। तो जब DNA Replication यानी नया डीएनए जब यहाँ बनना शुरू होता है और इस साइड में बनना शुरू होता है, तो DNA Replication जो डीएनए बनाने की जो शुरुआत होती है ना, ये खुद अपने आप नहीं हो सकती, उसकी शुरुआत करना होता है किसके द्वारा, आरएनए प्राइमर के द्वारा। और इसके लिए एक एंजाइम चाहिए होता है जिसका नाम होता है प्राइमेज। ठीक है, आरएनए प्राइमर बनाने वाला एंजाइम कौन सा हो जाएगा, प्राइमेज। ये प्राइमेज क्या करता है, ये दोनों रज्जुक पर छोटा सा डीएनए बना देता है। जो इस ये डीएनए नहीं होता, ये आरएनए से ज़्यादा समानता रखता है और इसका नाम क्या होता है, आरएनए प्राइमर होता है। ओके, अब हम जो डीएनए है उसके दीर्घीकरण की प्रक्रिया पढ़ लेते हैं। तो देखिए क्या होता है, हमने अभी पढ़ा है कि ये जो डीएनए है वो इस तरह ओपन हो जाता है, दोनों रज्जुक जब इस तरह ओपन हो जाते हैं, फिर हमने कहा कि यहाँ पर हेलिकेज एंजाइम चिपका हुआ है, ये लगातार ऐसे आगे बढ़ेगा, डीएनए को खोलने का काम कर रहा है, अनवाइंडिंग का काम कर रहा है, हाइड्रोजन बंध को तोड़कर। यहाँ पर हमने कहा है टोपोआइसोमरेज एंजाइम लगा हुआ है, वो इसमें अति तनाव सुपर कोइलिंग हो रही है उसको कम कर रहा है। यहाँ पर है एसएसबी प्रोटीन जुड़ी हुई है जो इसको क्या करती है, स्थिरता प्रदान करती है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है। यहाँ पर एक छोटा सा आरएनए प्राइमर जोड़ दिया था, यहाँ पर भी आरएनए प्राइमर जोड़ दिया था। देखो ये फाइव डेज सिरा है, ये थ्री डेज सिरा है, ये थ्री डेज सिरा है और ये फाइव डेज सिरा है। तो आरएनए जो प्राइमर है वो हमेशा कैसे जोड़ा जाएगा, फाइव डेज और थ्री डेज इस दिशा में जोड़ा जाएगा। तो यहाँ पर इसमें यहाँ जोड़ा जाएगा फाइव डेज थ्री डेज इस दिशा में जोड़ा जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद में नया डीएनए बनाना है, यहाँ पर नया डीएनए बनाना है और यहाँ पर भी नया डीएनए बनाना है। तो इसके लिए एक एंजाइम आएगा, यहाँ पर इस तरह एक एंजाइम आएगा और नया डीएनए बनाना शुरू करेगा। इस साइड में भी आएगा और ये एक नया डीएनए बनाना शुरू करेगा। इस एंजाइम का नाम होता है DNA polymerase, DNA polymerase Hindi का नाम भी यही है, तो आप इंग्लिश के वर्ड याद रखें, ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है। ये क्या करेगा, नया डीएनए बनाना शुरू करता है। जैसे यहाँ पर दिखाया गया है कि यहाँ पर डीएनए बन रहा है, इस दिशा में बन रहा है, और यहाँ पर डीएनए बन रहा है, इस दिशा में बन रहा है। और ये बनाने का काम कौन करता है, एक एंजाइम आता है जिसका नाम होता है डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, ठीक है। अब डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम कौन सी दिशा में जोड़ रहा है वो इंपॉर्टेंट है। देखें यहाँ फाइव डेज है और ये इस दिशा में आगे चलेगा तो ये थ्री डेज है। जैसे मैंने आपको यहाँ पर दिखाया भी था, फाइव डेज है और इस दिशा में आगे बढ़ेगा तो ये क्या करता है, डीएनए पॉलीमरेज है, ये फाइव डेज से थ्री डेज दिशा की ओर नया डीएनए बनाने का काम करता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, ये आपके जैसे नीट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है बोर्ड एग्जाम में भी कि जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है उसके बहुलीकरण यानी नया डीएनए बनाने की जो दिशा है वो कौन सी होती है, पॉलीमराइजेशन की डायरेक्शन कैसी होगी, फाइव डेज से थ्री डेज होगी। ये इस साइड में भी इस तरह बनाना शुरू करता है। अब देखें आपको जब डीएनए के दोनों रज्जुक अलग हो जाती है, ये रज्जुक दोनों अलग हो गए तो आपको एक वाई जैसी संरचना दिखती है, ऐसे वाई जैसी संरचना दिख रही है। अब इस वाई जैसी संरचना को हम कहते हैं रेप्लिकेशन फोर्क, रेप्लिकेशन फोर्क कहते हैं, या हम हिंदी में बोल देते हैं प्रतिकृति द्विशाखा, प्रतिकृति द्विशाखा कहते हैं। यानी जब डीएनए के दोनों रज्जु को अलग कर दिया जाता है तो एक वाई जैसी संरचना बनती है ऐसे, और इस वाई जैसी संरचना का नाम क्या होता है, प्रतिकृति द्विशाखा होता है। ओके, डीएनए पॉलीमरेज के बारे में थोड़ा और कुछ जान लेते हैं हम। तो देखें अभी हमने पढ़ा था कि यहाँ पर हमारे पास एक डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम चिपक जाएगा और यहाँ पर भी डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम चिपक जाएगा। ये इस दिशा में आगे बढ़ेगा और ये इस दिशा में आगे बढ़ेगा, नया डीएनए बनाएगा। अब जैसे मान लेते हैं यहाँ पर था adenine, guanine, thymine, cytosine, adenine, guanine, thymine, cytosine. तो यहाँ पर जैसे हो जाएगा thymine, cytosine, adenine, guanine, thymine, cytosine, adenine, guanine. तो ये सब हमें जोड़ना है, ठीक है। ये क्या है, नाइट्रोजन क्षार है। तो ये नाइट्रोजन क्षार जो ये एंजाइम जोड़ता है, इस एंजाइम का नाम हमने क्या लिखा है, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम। शॉर्ट में बोल देता हूं मैं डीएनए पोल, पोल से मतलब हो गया पॉलीमरेज एंजाइम। तो ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम क्या करता है, नाइट्रोजन क्षार को जोड़ने का काम करेगा।
ठीक है, नाइट्रोजन क्षार है उनको। अब ये कैसे जोड़ता है उनके बारे में बात करते हैं। ये इनको जोड़ता है डी एन टी पी के रूप में। डी एन टी पी का मतलब क्या है, मैं यहाँ पूरा नाम लिख देता हूँ इसका। डी का मतलब है यहाँ पर डी ऑक्सी, क्योंकि इसमें डी ऑक्सी राइबो शर्करा काम आती है। एन का मतलब होता है न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड, और ठीक है, टी का मतलब यहाँ पर है ट्राई, और पी का मतलब है फॉस्फेट। तो पूरा नाम हो गया डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट। अब इसका मतलब देखो क्या है कि जैसे हमारे पास ये नाइट्रोजन पेंटोज शर्करा है, यहाँ नाइट्रोजन क्षार जैसे एडिनिन जुड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास OH होता है, यहाँ केवल H ही है, यहाँ हमारे पास है सी एच टू, और इसके साथ में फॉस्फेट जो जुड़े हुए हैं ये तीन फॉस्फेट जुड़े हुए हैं। तो हमने कहा था कि फॉस्फेट समूह है, ठीक है, phosphate group, pentose sugar, pentose शर्करा और नाइट्रोजन क्षार, नाइट्रोजन बेस, तीनों चीज जुड़ जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। इसमें तीन फॉस्फेट जुड़ गए तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ट्राइफॉस्फेट। तो अब जैसे मान लो यहाँ पर हमें ग्वानिन चाहिए तो यहाँ क्या रहेगा, ये आएगा ऐसे इस तरह आएगा इसके पास में, ये हमारे पास पेंटोज शर्करा है, यहाँ ग्वानिन है, यहाँ सी एच टू है और तीन फॉस्फेट ऐसे जुड़े हुए हैं, और यहाँ पर हमारे पास है ओ एच और ये एच। ये अब यहाँ पर आएगा इसके पास में, यहाँ पर ठीक डी एन टी पी के रूप में, तो इसको यहाँ जोड़ दिया जाएगा। इसी तरह एडिनिन आएगा ये वाले के रूप में, इसको यहाँ जोड़ दिया जाएगा। फिर साइटोसिन आएगा, यहाँ जोड़ दिया जाएगा। तो ये सब आते जाते हैं और उनको जोड़ते जाते हैं। तो ये एन डी एन टी पी कौन कौन सा आ सकता है, डी ऑक्सी एडिनिन आ जाएगा तो हम बोल देंगे डी ए टी पी, अगर ग्वानिन आ जाएगा तो हम बोल देंगे G D G T P, cytosine आ जाएगा तो बोल देंगे डी सी टी पी, और अगर हमारे पास थायमिन हो गया, थायमिन नहीं हुआ, थायमिन आ गया तो डी टी टी पी। तो इस प्रकार ये आते हैं और उनको ये लगातार जोड़ता जाता है। कौन जोड़ेगा, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम। अब ये कितने जोड़ता है, तो इसकी स्पीड होती है 2000 बेस पेयर पर सेकेंड, यानी ये लगभग 2000 बेस पेयर को एक सेकेंड के अंदर जोड़ने का काम करता है डीएनटीपी के रूप में। तो इस प्रकार नया डीएनए का निर्माण होने लग जाता है। ओके, तो जब नया डीएनए बनता है तो देखिए हमने कहा है ये फाइव डेज है हमारे पास, ठीक है, यहाँ है थ्री डेज, मैं इसको थोड़ा अलग कर देता हूँ, ये है थ्री डेज। तो देखिए फाइव डेज से थ्री डेज है, नया यहाँ पर जोड़ा गया है आरएनए प्राइमर, ठीक है, आरएनए प्राइमर जोड़ा गया है, जो जोड़ा किसने था, प्राइमेज जो होता है उसने जोड़ा था। किस दिशा में जोड़ रहा है, ये इस दिशा में, यहाँ पर हो जाएगा फाइव डेज और ये हो जाएगा थ्री डेज। फाइव डेज और थ्री डेज दिशा में जोड़ा जाएगा। जोड़ने का काम कौन कर रहा है, डीएनए पॉलीमरेज थर्ड। आपको ये थर्ड याद रखने की आवश्यकता नहीं है, आप इतना याद रखो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम करता है। ये हेलिकेज एंजाइम लगातार डीएनए को इस तरह खोलने का काम करता है, ठीक है।
अब इनमें क्या करते हैं, डीएनटीपी के रूप में जोड़ा जाता है, ये सब मैंने आपको बता दिया था। अब इसमें क्या होता है, एक रज्जुक जो होता है ना, उसमें जो डीएनए बनेगा ये लगातार डीएनए बनेगा, इसे लगातार बनेगा। लेकिन जो दूसरा रज्जुक होता है उसमें डीएनए टुकड़ों में बनता है, इस तरह टुकड़ों में बनेगा, लगातार नहीं बनेगा। और उन टुकड़ों को हम कहते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट, ओकाजाकी खंड, ओकाजाकी खंड कहते हैं, जो टुकड़ों में डीएनए बनता है। इसको ऐसे समझा सकते हैं, ये हमारे पास डीएनए था, इस तरह ओपन हो गया ये, इस तरह यहाँ नया डीएनए बनना शुरू हुआ, इधर भी नया डीएनए बनना शुरू हुआ। तो ऊपर वाले रज्जुक पर तो डीएनए एकदम सीधा बन रहा है, यहाँ पर ये असतत बनता है, लगातार नहीं बनता, डिसकॉन्टिन्यूअस बनता है। और इस असतत जो डीएनए बन रहा है इसका नाम होता है क्या, ओकाजाकी खंड होता है, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स होता है, ठीक है। फिर इन ओकाजाकी खंड में क्या करता है, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम दूसरा और आता है, डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट आता है। देखो यहाँ पर काम आ रहा था थर्ड, लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, या बड़ी कक्षाओं में पढ़ोगे। ये क्या करता है, इनके बीच में नया डीएनए बना देता है, इन खंडों के बीच में, इन खंडों के बीच में क्या करेगा, नया डीएनए बना देगा। और जो नया डीएनए बन रहा है उनको आपस में जोड़कर नया लगातार डीएनए बनाने का काम किया जाएगा, इनको जोड़ दिया जाएगा। और जोड़ने का जो काम करता है वो करता है डीएनए लाइगेज, ठीक है। ये क्या करता है, डीएनए जो खंड बनते हैं ओकाजाकी खंड में, उन खंडों को जोड़ने का काम करता है, ठीक है। ये फ्यूजन करता है डीएन, डीएनए फ्रेगमेंट को, ठीक है, उनको जोड़ने का काम करता है। अब जिस रज्जुक पर सतत डीएनए बना था, यहाँ पर कैसा बना था डीएनए, सतत डीएनए बनता है, कॉन्टिन्यूअस डीएनए बनता है, उसको हम कहते हैं लीडिंग स्ट्रैंड, उसका नाम होता है। क्या नाम होगा, लीडिंग स्ट्रैंड या अग्रगामी रज्जुक, लीड करने वाला स्ट्रैंड, अग्रगामी रज्जुक। और उसके पीछे चलने वाला हो जाएगा, वो हो जाएगा लीडिंग, यानी पश्चगामी रज्जुक, पश्चगामी रज्जुक, हम पश्चगामी इसको कह देंगे। और इस पर क्या होता है, इस पर असतत डीएनए बनता है, लगातार डीएनए नहीं बनता, असतत डीएनए बनेगा। तो सतत बनेगा वो कौन सा है, अग्रगामी रज्जुक है, लीडिंग स्ट्रैंड है। जहां पर असतत बन रहा है वो है पश्चगामी यानी लेगिंग स्ट्रैंड, या इसको हम बोल देंगे डिसकॉन्टिन्यूअस बनता है। तो डिसकॉन्टिन्यूअस डीएनए बन रहा है वो लेगिंग स्ट्रैंड पे बनेगा। तो इस प्रकार इसमें नया डीएनए बनना लग जाता है। और हम देख लेते हैं कि इनका समापन कैसे होता है। जब डीएनए बनता है तो आपको एक चीज़ और याद रखना है, जैसे ये मेरे पास डीएनए था, यहाँ पर ये इस तरह ओपन हो गया था, इस तरह, ठीक है, इस तरह ये ओपन हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पर डीएनए इस दिशा में बन रहा था, यहाँ पर डीएनए इस दिशा में बनता है। तो जो डीएनए बनने की दिशा होती है वो कैसे होती है, द्विदिशीय होता है, द्विदिशीय होता है, यानी हम बोल देंगे बाई डायरेक्शनल होता है। DNA Replication है ये कैसा होता है? द्विदिशीय होता है, बाई डायरेक्शनल होता है। जब ये डीएनए बनाता बनाता ऐसे स्थल पे पहुंच जाता है जिसका नाम होता है टर स्थल, ठीक है, टर स्थल, ठीक है, या हम बोल देते हैं टर्मिनेशन स्थल। टर का मतलब होता है टर्मिनेशन यानी समापन स्थल। तो उसके वहां पर DNA Replication की प्रक्रिया है ये रुक जाती है। एक चीज और याद रखना है, अगर हम बात करते हैं प्रोकैरियोट की, प्रोकैरियोट की, तो प्रोकैरियोट में जो डीएनए होता है वो द्विरज्जुकी डीएनए होता है और प्लस वर्ताकार डीएनए होता है, सर्क्यूलर डीएनए होता है ऐसे, ठीक है, जिसको मैं सिंपल सी फॉर्म में ऐसे दिखा सकता हूँ, ये सर्क्यूलर डीएनए है। अब इसमें जो नया डीएनए बनता है, ठीक है, इसका मैं कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ। ओके, जो नया डीएनए यहाँ इस तरह बनना, जैसे ओ आर आई स्थल यहाँ पर है तो यहाँ नया डीएनए इस तरह बनना शुरू हो जाएगा इस दिशा में ऐसे, और यहाँ पर जो डीएनए बनेगा वो इस दिशा में, उल्टी दिशा में बनेगा। ऐसे करते करते ये लास्ट में क्या हो जाएगा, वापस उसी स्थल पर वापस पहुंच जाएगा, वही स्थल इनका क्या हो जाएगा, टर स्थल हो जाएगा, और इस प्रकार इनमें डीएनए है वो बन जाता है। तो देखिए इनमें आपको क्या-क्या चीजें याद रखनी है। सबसे पहले आपको याद रखना है ओ आर आई स्थल क्या होता है, जहां से DNA Replication शुरू होता है। फिर आता है इनमें हेलिकेज एंजाइम, जो डीएनए बंडो बंद है उनको खोलेगा, ठीक है, हाइड्रोजन बंध को तोड़कर जो डीएनए है उसको अनवाइंडिंग का काम करता है। उसके बाद में आता है एसएसबी प्रोटीन, ठीक है, जो क्या करता है, इनके रज्जुक से जुड़कर उनको स्थिरता प्रदान करती है। उसके बाद में इनमें आता है एसएसबी प्रोटीन के बाद में टोपो आइसोमेरेज एंजाइम काम आएगा, टोपो आइसोमेरेज एंजाइम काम आएगा, जिसको हमने नाम दिया था गाइरेज, ठीक है, गाइरेज। फिर इसमें काम आएगा एंजाइम प्राइमेज। प्राइमेज एंजाइम क्या करेगा, छोटा सा प्राइमर बना देगा जिसका नाम होता है आर एन ए प्राइमर। उसके बाद में इनमें काम आता है एंजाइम, मेन एंजाइम जो है वो है DNA polymerase enzyme, DNA polymerase enzyme ये बनाता है क्या, फाइव डेज से थ्री डेज दिशा में नया डीएनए बनाता है। उसके बाद में इनमें एंजाइम काम आता है डीएनए लाइगेज एंजाइम। ये क्या करता है, जो असतत डीएनए बनता है जिनका नाम था, हमने नाम दिया था ओकाजाकी फ्रेगमेंट, ठीक है, उनको जोड़ने का काम करता है, खंडों को जोड़ेगा, ठीक है। और ये कहाँ बनते थे, ये हमने कहा था लेगिंग स्ट्रैंड पे बनते हैं। असतत डीएनए जो है ये कहाँ बन रहे थे, पश्चगामी रज्जु पर बन रहे थे। तो ये है हमारे पास रेप्लिकेशन। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा तो अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें और कमेंट करके भी बता दें। धन्यवाद।